एक जनवरी 2021 इस नई तारीख और नई साल के साथ कुछ नियम भी बदल जाएंगे जिनका सीधा सीधा असर हर भारती नागरिक पर पड़ेगा ये बदलाव बेहत महत्वपून हैं जिनके बारे में जानना आपके लिए बहुत जरूरी है ताकि आपको नई साल में नई परिशानियों का सामना ना करना पड़े और साल बदलने से पहले आप इन नई बदलावों को लेकर अपडेटिड हो इस लिस्ट में दस बड़े बदलाव शामिल हैं कौन-कौन से आईए जानते हैं एक जनवरी 2021 से चेक पेमेंट से जुड़े नियम बदल जाएंगे सकारात्मा भुकतार विवस्ता यानि पॉजिटिव पे सिस्टम के तहत चेक पेमेंट के जरिए पचास हजार रुपे यह से ज्यादा पेमेंट पर कुछ जरूरी जानकारियों को दुबारा कंफर्म करना होगा हाला कि यह अकाउंट होल्डर पर निर्भर करेगा कि वो इस सुवधा का लाब उठाता है या नहीं चेक जारी करने वाला व्यक्ति यह जानकारी SMS, मुबाइल एप, इंटरनेट बैंकिंग या ATM जैसे इलेक्ट्रोनिक माध्यम से भी दे सकता है भारतिय रिजर्व बैंक ने कॉन्टेक्टलेस कार्ड पेमेंट की लिमिट्स 2000 से बढ़ा कर 5000 रुपे कर दी है यह एक जनवरी 2021 से प्रभावी होगा डेबिट और क्रिजिट कार्ड से 5000 रुपे तक की पेमेंट्स के लिए पिन नहीं डालना होगा महंगी हो जाएंगी कारे आटो मुबाइल कमपनियां जनवरी 2021 से अपने कई मॉडल्स के दाम बढ़ाने जा रही है जिसके बाद कार खरीदना पहले की तुलना में महंगा हो जाएगा अब तक मारूती महिंद्रा की बाद रेनो और एमजी मॉटर दाम बढ़ाने का एलान कर चुकी है केंद्री मंत्री नितिन गटकरी ने एक जनवरी 2021 से सभी चार पहिया वाहनों पर फास्टेग लगाना अनिवारे कर दिया है बिना फास्टेग के नैशनल हाईवे टोल पार्क करने वाले चालकों को दोगुना चार्ज देना होगा फिलाल सभी चोल प्लाजा पर 80% लाइनों को फास्टेग और 20% लाइनों को कैश में इस्तिमाल किया जा रहा है अगर आप एक जनवरी के बाद लेंड लाइन से किसी भी मुबाइल नंबर पर फोन लगाते हैं तो उसके लिए आपको जीरो का इस्तिमाल करना होगा बिना जीरो लगाए आपका कॉल नहीं लगेगा सेवी ने मल्टी कैप मूचल फ़न्ट के लिए असेट ऐलोकेशन के नियमों में बदलाव किया है नए नियमों के मताबिक आप फ़न्ट का 75% हिस्सा एक्विटी में निवेश करना जरूरी होगा जो की अभी नियूनतम 65% है सेवी के ने नियमों के मताबिक मल्टी कैप फ़न्ट के स्ट्रक्चर में बदलाव होगा फ़न्टों को मिट कैप और स्मॉल कैप में 25-25% निवेश करना जरूरी होगा वही 25 फ़ीस लार्ज कैप में लगाना होगा UPI पेमेंट में होगा बदलाओ एक जनवरी 2021 से UPI के जरिये पेमेंट करना महंगा हो जाएगा थर्ट पार्टी की ओर से चलाई जा रहे एप्स पर एक्स्ट्रा चार्ज लगाने का ऐलान किया गया है National Payment Corporation of India की ओर से ये निर्ने लिया गया है GST Return के नियम बदल जाएंगे बता दें कि देश के छोटों कारुबारियों को सरल त्रेमासिक गुद्स एवन सर्विसेस टेक्स यानि GST Return फाइलिंग सो विधा मिलेगी नए नियम के तहट जिन कारुबारियों का टर्नोवर पाच करोड रुपे से कम है उन्हें हर महीने रिटर्न दाखिल करने की जरूरत नहीं होगी नया नियम लागू होने के बाद टेक्स पेयर्स को केवल आठ रिटर्न भरने होगे इनमें 4 GSTR, 3 B और 4 GSTR एक रिटर्न भरना होगा सरल जीवन पॉलिसी होगी लाँच अब 1 जनवरी के बाद आप कम प्रीमियम में बीमा भी खरीद पाएंगे IRDII ने सभी कमपनियों को सरल जीवन बीमा लाँच करने को कहा है आपको बता दे कि आरोग्य संजीवनी नामक Standard Regular Health Insurance Plan पेश करने के बाद एक Standard Term Life Insurance पेश करने का निर्देश जारी कर दिया गया है कुछ फोन में WhatsApp काम करना बंद कर देंगे आपको बता दे कि आने वाली एक तारीक के बाद कुछ Android और iOS फोन पर WhatsApp काम करना बंद कर सकते है कमपनी ने बताया है कि जो साफ्ट वेर पुराने हो चुके हैं उन पर WhatsApp काम करना बंद कर देगा तो ये हैं वो बड़े बदलाव जो नए साल यानि एक जनवरी 2021 से लागू हो जाएंगे इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि समय रहते ये एहम जानकारी सभी तक पहुँच जाए नमस्कार हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद